नमस्कार, आपका स्वागत है। स्वयं का भविष्य जानने में हर मनुष्य को रुचि होती है। हर कोई अपने भविष्य में क्या होने वाला है यह जानने के लिए बहुत उत्सुक होता है। भारतीय संस्कृति में भविष्य देखने के लिए कुछ विधियां बताई गई है और इन विधियों का वर्णन बृहद सामुद्रिक शास्त्र में किया गया है। विष्णु पुराण में वर्णित कथा के अनुसार यह शास्त्र माँ लक्ष्मी जी ने भगवान विष्णु जी को सुनाया था और समुद्र देवता ने उसे सुनकर इस शास्त्र का ज्ञान ऋषि मुनियों को दिया। इसी कारण से इसे सामुद्रिक शास्त्र कहा जाता है। हाथों की रेखाएं, हथेली पर बने पर्वत, नाखूनों की बनावट, शरीर के विभिन्न अंगों पर बने चिन्ह एवं शरीर के अंगों की बनावट इत्यादि विषयों पर इस ग्रंथ में महत्वपूर्ण ज्ञान दिया गया है। सामुद्रिक शास्त्र में शरीर के तिल और निशानों का बहुत महत्व होता है। इसी तरह हाथों में विभिन्न रेखाओं जैसे भाग्य रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा, मणिबंध रेखा इत्यादि रेखाओं के अलावा विभिन्न चिन्हों जैसे शंख, चक्र, मंदिर, स्वास्तिक, त्रिशूल, ध्वज, पर्वत इत्यादि के अध्ययन से मनुष्य के भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल के साथ साथ मनुष्य का स्वभाव और व्यक्तित्व का भी पता चलता है। यहाँ तक कि उंगलियों और हथेलियों की लंबाई, इनका रंग तथा नाखूनों पर पाए जाने वाले चिन्हों से भी व्यक्ति के व्यक्तित्व और भविष्य का पता चलता है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार हमारे नाखूनों पर बने चिन्ह हमारे स्वास्थ्य से जुड़े महत्वपूर्ण संकेत भी देते हैं। साथ ही इनसे हमारे भविष्य से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त की जा सकती है। तो चलिए जान लेते हैं हमारे नाखून हमें कौन से संकेत देते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी आध्यात्मिक और रहस्यमय जानकारी प्राप्त हो सके। साथ ही वीडियो को लाइक करना ना भूलें। सबसे पहली बात, जिन परिवारों में हृदय रोग की प्रवृत्ति होती है उनके सभी सदस्यों के नाखून आकार में बहुत छोटे होते हैं। दूसरी बात, यदि नाखून अपने मूल स्थान पर पतले और चपटे हो और उनमें चंद्र का आकार बिल्कुल ना हो तो निश्चित रूप से कहा जाता है कि जातक के हृदय की क्रियाशीलता निर्बल है, अर्थात वह हृदय रोग से पीड़ित है। तीसरी बात, यदि नाखूनों में चंद्र बड़े हो तो रक्त संचार सुचारू रूप से होता है। यदि छोटे नाखून अपने मूल स्थान पर बहुत चपटे और धसे हुए हो तो स्नायु मंडल के रोग होते हैं। चौथी बात, यदि बहुत छोटे चपटे नाखून किनारों पर मुड़ने अथवा उठने लगते हैं तो उसे पक्षाघात रोग की चेतावनी मानना चाहिए। पांचवी बात, लंबे नाखून वालों में शरीर के ऊपरी भाग, छाती और सिर के रोग होने की संभावना होती है। छठी बात, पतले नाखून यदि छोटे हो तो वे निर्बल स्वास्थ्य के द्योतक होते हैं। यदि नाखून छोटे और चौड़े हो तो जातक में अपमान करने की प्रवृत्ति होती है। ऐसे व्यक्ति अपनी भी आलोचना करने में संकोच नहीं करते। यदि नाखूनों की चौड़ाई लंबाई से ज्यादा हो तो जातक अत्यंत कलहप्रिय अर्थात झगड़ालू होता है और बात बात पर झगड़ा करने पर उतर जाता है। यदि किसी व्यक्ति को नाखून चबाने की आदत हो तो यह समझना चाहिए कि वह व्यक्ति उदास हो रहा है या उसका नर्वस सिस्टम खराब है।
जिनके नाखून पीलापन लिए हुए होते हैं अथवा शीघ्र टूटने वाले हो तो वे लोग नामर्द होते हैं। जिनके नाखून टेढ़े और रेखायुक्त हो, वे दरिद्री बनते हैं। जिनके नाखून एक वर्ण के ना हो, छाजले के समान उंगलियों के अग्रभाग की ओर फैले हुए हो या फटे हुए दिखाई दे या बहुत छोटे हो तो ऐसे लोग दरिद्री बनते हैं। आइए जानते हैं नाखूनों पर बने निशान हमारे बारे में क्या कहते हैं। पहली बात, काले धब्बे। जब भी नाखूनों पर काले धब्बे दिखाई देने लग जाए, तब यह समझ लेना चाहिए कि उस व्यक्ति के रक्त में दूषितता आ गई है। शीघ्र ही ऐसा व्यक्ति चेचक, मलेरिया, बुखार या ऐसी ही किसी रक्त से संबंधित बीमारी से पीड़ित होने वाला है। दूसरी बात, सफेद धब्बे। नाखूनों पर सफेद धब्बे रक्त गतिरोध को सूचित करते हैं। तर्जनी उंगली पर अर्धचंद्र बनता है तो शीघ्र ही नौकरी में अथवा राज्य सेवा में उन्नति मिलती है। मध्यमा उंगली पर अर्धचंद्र बनता है तो आकस्मिक धन का लाभ अथवा कोई शुभ समाचार मिलता है। अनामिका उंगली पर अर्धचंद्र दिखाई दे तो सम्मान में वृद्धि, प्रतिष्ठा एवं समाज में आदर बढ़ता है। कनिष्ठिका उंगली पर अर्धचंद्र बने तो व्यापारिक कार्यों से लाभ होता है। अंगूठे के नाखून की जड़ में यदि अर्धचंद्र बने तो समस्त प्रकार की उन्नति होती है। ऐसा व्यक्ति समाज में मान सम्मान, धन एवं कीर्ति पाता है। यदि अंगूठे पर सफेद धब्बा दिखाई दे तो वह प्रेम का सूचक है। जल्दी ही उसके जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति आ सकता है जिसे वह अपने मन से प्रेम करेगा। अंगूठे पर काला धब्बा निकट भविष्य में होने वाले अपराध की सूचना देता है। तर्जनी उंगली पर काला धब्बा आर्थिक हानि का संकेत देता है और सफेद धब्बा व्यापार में लाभ का सूचक होता है। मध्यमा उंगली के नाखून पर सफेद धब्बा दिखाई दे तो शीघ्र ही यात्रा होने का योग बनता है, जबकि काला धब्बा परिवार के किसी वृद्ध व्यक्ति की मृत्यु का संकेत होता है। अनामिका के नाखून पर काला धब्बा दिखाई दे तो शीघ्र ही समाज में अपयश मिलता है। इसके विपरीत यदि सफेद धब्बा दिखाई दे तो उस व्यक्ति को शीघ्र ही सम्मान, धन तथा यश मिलने का योग बनता है। कनिष्ठा उंगली के नाखून पर सफेद धब्बा अपने लक्ष्य में सफलता का सूचक होता है, जबकि काला धब्बा असफलता का द्योतक होता है। किसी भी उंगली पर पीले धब्बे दिखाई देने लगे तो व्यक्ति की मृत्यु निकट भविष्य में होने वाली है, ऐसा समझना चाहिए। उंगली पर या सभी उंगलियों पर लाल छींटे या लाल धब्बे दिखाई दे तो उस व्यक्ति की हत्या होने के संकेत होते हैं। तो इस प्रकार से हमारे सामुद्रिक शास्त्र में नाखूनों पर बने निशानों के आधार पर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी, जय समुद्र देव अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।